दोस्तों, आज मैं सोया बड़ी और Maggi की एकदम नई रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो खाने में एकदम चटपटा और सुपर crispy होगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए बड़ियाँ हमने ली है एक कप, वज़न में ये 100 ग्राम है। तो सबसे पहले हम बड़ियों को गर्म पानी के अंदर डालेंगे। बड़ियों को 2-3 मिनट तक हम उबाल लेंगे, जिससे बड़ियाँ सॉफ्ट हो जाएं। थोड़ी देर में आप देख सकते हैं बड़ियाँ फूल गई हैं, तो हम इन्हें निकाल कर ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद हम इनका पानी निचोड़कर एक जार में डाल लेंगे। बड़ियों को भिगो कर भी ले सकते हैं। साथ में दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा डालकर हम इन्हें पीस लेंगे। इस तरह से दरदरा रखेंगे। अब इनके अंदर हम कुछ सब्जियां डालेंगे। तो एक प्याज को मैंने बारीक काट कर लिया है, एक टमाटर है, टमाटर को भी बारीक काट लिया है और साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सब्जियां आपके पास जो अवेलेबल हो वो ले सकते हैं। और दो मीडियम साइज़ के उबले आलू को मैंने मैश करके लिया है। दो बड़े चम्मच चावल का आटा डालेंगे बाइंडिंग के लिए। चावल के आटे की जगह कॉर्नफ्लोर या अरारोट भी ले सकते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे और साथ में डालेंगे ये Maggi मसाला। बहुत ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे हम इसमें। Maggi मसाला अपने आप में ही फ्लेवरफुल होता है। आधा चम्मच इसके अंदर आमचूर पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच नमक। ध्यान रखिएगा Maggi मसाला में भी नमक होता है, तो नमक हम थोड़ा कम ही डालेंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हाथ को थोड़ा सा ऑयल से चिकना कर लेंगे, जिससे ये चिपके नहीं, और हाथ में रोल करके इनको हम टिक्की का शेप देंगे। तो देखिए सभी टिक्कियों को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम ये Maggi लेंगे, इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद हमने इनको ग्राइंडर जार में डाल दिया है। अब हम इनको एक से दो बार चलाकर इस तरह से बारीक कर लेंगे। इनका पाउडर नहीं बनाना है, इस तरह से दरदरा रखना है। अब हम एक बाउल लेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच मैदा। अब इनके अंदर थोड़ा पानी डालकर हम इनका एक गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। इनको हम इतना गाढ़ा रखेंगे जिससे ये चम्मच पे कोट हो जाए। तो अब हम ये टिक्की लेंगे, टिक्की को इस मैदे के घोल में डालेंगे, इनको अच्छे से डीप कर लेंगे। एक्स्ट्रा घोल को चम्मच तिरछा करके निकाल लेंगे। इनको हम क्रश किए हुए ये Maggi में डालेंगे। अब टिक्की के सभी तरफ हम Maggi का ये चूरा लगा लेंगे अच्छे से। सभी तरफ से हमने Maggi को लपेट लिया है टिक्की के ऊपर। इसी तरह से हमने सभी को बनाकर तैयार कर लिया है। अब 10 मिनट बाद हम इन्हें फ्राई करेंगे। थोड़ी देर सेट होने के बाद टिक्कियों पर Maggi का चूरा अच्छे से चिपक जाते हैं और वो ऑयल में डालने पर बिखरते नहीं हैं। तो एक एक करके हम इन कटलेट को ऑयल में डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे।
और दो से तीन मिनट तक हम इन्हें फ्राई करेंगे जब तक कि इनका नीचे से कलर हल्का गोल्डन ना हो जाए। एक तरफ से फ्राई हो गए हैं तो हम इन्हें उलटकर दूसरे तरफ भी फ्राई कर लेंगे। इनको फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में ये फ्राई हो जाते हैं। तो देखिए दोनों तरफ से इनका कलर गोल्डन हो गया है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। बाकी बचे कटलेट्स को भी हम इसी तरह से crispy होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए तैयार हो गया crispy करारा सोया बड़ी Maggi कटलेट। बहुत ही crispy करारे बनते हैं, लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे। एक बार ट्राई करना तो बनता ही है फ्रेंड्स। तो चलिए हम इनको तोड़कर दिखाते हैं। सुपर क्रंची बने हैं। एक बार ट्राई करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।